जय हिंद, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम लेकर के आ गए हैं एक नया वीडियो क्लास दसवीं की केमिस्ट्री के लिए, ठीक है। आज इस वीडियो में हम 20 क्वेश्चन आपको देंगे, ठीक है। 20 में से कम से कम आपको 10 प्लस क्वेश्चन सही सोचना है। यदि 10 से नीचे आप सोच पाते हैं तो अभी आपको और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है और पढ़ने की ज़रूरत है, और 10 प्लस कर पाते हैं तो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो बिना विलंब किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दबा दीजिए, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो लास्ट में वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर एक है, श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? पिछला साल में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए है संयोजन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी है उपचयन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर सी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और ऑप्शन नंबर डी ऊष्माशोषी अभिक्रिया। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपचयन अभिक्रिया, ठीक है। चलते हैं दूसरा क्वेश्चन पे। साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? यानी कि जो साग सब्जी हम छोड़ देते हैं, सड़ जाता है, उसके बाद जो वो कंपोस्ट बन जाता है, तो वो कौन सी अभिक्रिया है? ऑप्शन नंबर ए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी उपचयन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर सी ऊष्माशोषी अभिक्रिया और ऑप्शन नंबर डी संयोजन अभिक्रिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, लेड नाइट्रेट चूर्ण को एक परखनली में लेकर गर्म करने पर भूरे रंग का धुआं उत्सर्जित होता है, उस धुआं का नाम क्या है? Option number A oxygen gas है वो, ऑप्शन बी नाइट्रोजन गैस है, ऑप्शन सी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का है, मतलब नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है, ऑप्शन डी लेड ऑक्साइड है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number C nitrogen dioxide है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन, कैल्शियम कार्बोनेट को यहाँ पे विघटित किया जा रहा है सी ए सी ओ थ्री से बन रहा है C A O plus C O two, और पूछ रहा है ये किस प्रकार की अभिक्रिया है। ऑप्शन नंबर ए है अपघटन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी संयोजन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर सी द्विविस्थापन अभिक्रिया और ऑप्शन नंबर डी विस्थापन अभिक्रिया। तो चार का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वैसे भी आपको क्वेश्चन में हिंट दे दिए थे कि सी एस सी ओ थ्री को विघटित किया जा रहा है, ठीक है, तो अपघटन अभिक्रिया हो गया।
अगला क्वेश्चन पांच नंबर, किस रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग होता है? ऑप्शन नंबर ए संक्षारण अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी उपचयन अभिक्रिया, ऑप्शन सी अपचयन अभिक्रिया और ऑप्शन नंबर डी विस्थापन अभिक्रिया। तो पांच का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपचयन अभिक्रिया। इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का योग होता है और अपचयन अभिक्रिया में ऑक्सीजन निकलता है, ठीक है, इसमें से निकलता है और इसमें योग होता है। छह नंबर क्वेश्चन, जब जल में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मुक्त होता है, ठीक है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मुक्त होता है। जैसे कि जल का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, तो इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया जाएगा तो इसका एलिमेंट ही मुक्त होगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो पूछ रहा है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, हाइड्रोजन का दो अणु हो जाएगा और ऑक्सीजन का एक। यहाँ भी देख सकते हैं आप, हाइड्रोजन का एक है, दो ठो है तो दो और ऑक्सीजन एक, तो दो अनुपात एक में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मुक्त होगा, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन, निम्न में कौन अवकारक है? Option number A hydrogen, option B carbon monoxide, option C hydrogen sulphide और ऑप्शन डी ऑक्सीजन। सात का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन, ठीक है, वो अवकारक है। आठ नंबर क्वेश्चन, एलपीजी का मुख्य अवयव कौन होता है? एलपीजी का आपको फुल फॉर्म भी याद रहना चाहिए, liquefied petroleum gas, liquefied petroleum gas, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है इसके लिए butane, option B propane, option C दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आठ का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ब्यूटेन भी रहता है और प्रोपेन भी रहता है, ठीक है। नौ नंबर क्वेश्चन है, वह पदार्थ जो दूसरे पदार्थ को अवकृत करता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए अपघटक, ऑप्शन बी अवकारक, ऑप्शन सी ऑक्सीकारक और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो वो हो जाएगा अवकारक, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन, दहन किस प्रकार की अभिक्रिया है? दहन मतलब होता है कोई भी चीज जलना, जैसे कार्बन को जलाते हैं तो वो हो गया दहन, लकड़ी जल जला रहे हैं तो वो हो गया दहन, और रावण को जला रहे हैं क्या हो गया दहन। ऑप्शन नंबर ए, इसलिए ना बोलते हैं कि रावण दहन। ऑप्शन नंबर ए अपघटन अभिक्रिया, ऑप्शन बी संयोजन अभिक्रिया, ऑप्शन सी ऊष्माशोषी अभिक्रिया और ऑप्शन नंबर डी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो दस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, ठीक है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कौन सा पदार्थ लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है? ऑप्शन नंबर ए क्षार, ऑप्शन बी अम्ल, ऑप्शन सी लवण और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देख लेते हैं क्या कर रहा है, कौन सा पदार्थ लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, मतलब रेड से क्या कर रहा है, ब्लू, और एक क्या होता है ब्लू से रेड, ब्लू से रेड जो करता है वो करता है एसिड यानी कि अम्ल। तो रेड से ब्लू क्या करेगा, क्षार यानी कि बेस। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, ग्यारह का ए क्षार, ठीक है। रेड से ब्लू कर रहा है क्षार, और नीला से जो लाल कर रहा है वो क्या हो जाता है, अम्ल हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है, एक, एक इसमें याद हो जाएगा तो दूसरा वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। ब्लू से रेड एसिड, एसिड याद रखना है और उसका उल्टा कर देना है, रेड से ब्लू बेस, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पीएच क्षार विलयन को दर्शाता है? ऑप्शन नंबर ए सात, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी तेरह और ऑप्शन नंबर डी दो। तो लिस्ट आप पढ़े होंगे, सात पे क्या होता है, सात पे होता है उदासीन, और सात से ऊपर जो रहता है वो होता है क्षारीय, और सात से नीचे जो होता है वो होता है अम्लीय। सात से जब कम रहेगा तो वो हो जाएगा अम्लीय, और सात रहेगा तो वो हो जाएगा उदासीन, यानी कि उदासीन मतलब होता है उस पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है। और सात से जब ज़्यादा होता है वो हो जाता है क्षारीय। तो इसमें क्या देखना है, क्या पूछ रहा है, क्षार विलयन है, पीएच जो क्षार विलयन दिखाता है, यानी कि सात से ज़्यादा होना चाहिए। सात से ज़्यादा कौन सा है, नहीं है, नहीं है। ऑप्शन सी बारह का ऑप्शन नंबर सी आ गया समझ में। तेरह नंबर क्वेश्चन, लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है, किससे निकाला जाता है? ऑप्शन नंबर ए लाल पत्ता गोभी से, ऑप्शन बी लाइकेन से, ऑप्शन सी पेटूनिया फूल से, ऑप्शन डी हल्दी से। तो तेरह का सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लाइकेन से निकाला जाता है, ठीक है। चौदह नंबर क्वेश्चन, शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया कौन सा पदार्थ बनाता है? Option number A calcium chloride, option B जल, ऑप्शन सी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ऑप्शन डी विरंजक चूर्ण। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपको याद रखना, विरंजक चूर्ण इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन, खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि? ऑप्शन नंबर ए, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है। ऑप्शन बी, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक महंगा है। ऑप्शन सी, टीन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। ऑप्शन नंबर डी, टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है, ठीक है। सोलह नंबर क्वेश्चन, उस पदार्थ को भस्म कहा जाता है जो जल में घुलकर किस प्रकार के आयन देते हैं? Option number A hydronium ion, option B hydrogen ion, option C hydroxyl ion, option number D इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C hydroxyl ion, क्योंकि हाइड्रोजन आयन जो देता है वो हो जाता है अम्ल, ठीक है, और जो हाइड्रोक्सिल आयन देता है वो हो जाता है भस्म, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए बारह, ऑप्शन बी चौदह, ऑप्शन सी ग्यारह और ऑप्शन नंबर डी तेरह। सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चौदह, ठीक है। अठारहवां क्वेश्चन, जठर रस का पीएच कितना होता है? जठर रस अपने आमाशय में होता है, वो पाचन चैप्टर में आप बायोलॉजी में पढ़े होंगे, ठीक है, तो उसी का पीएच पूछ रहा है। ऑप्शन नंबर ए है सात, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी चौदह और ऑप्शन नंबर डी एक दशमलव दो। तो इसका सही हो जाएगा एक दशमलव दो। जठर रस आपको याद रखना है कि वो अम्लीय होता है, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है? यानी कि तीन एक तरह की क्वालिटी वाला होगा और चौथा अलग क्वालिटी वाला होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए संगमरमर, ऑप्शन नंबर बी खड़िया, option C plaster of Paris और ऑप्शन नंबर डी चूना पत्थर। तो उन्नीस का सही हो जाएगा वो, वो हो जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए छः, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी नौ और ऑप्शन नंबर डी आठ। एक हिंट देता हूं इसके लिए, यदि शुद्ध जल में बिजली का तार देते हैं और पानी को छूते हैं तो करंट नहीं लगता है, ठीक है। ये प्रैक्टिकल नहीं करना है, क्यों नहीं करना है? क्योंकि जो भी जल अपने पास उपलब्ध रहता है वो शुद्ध जल नहीं नहीं रहता है, ठीक है। तो इसलिए घर पर प्रैक्टिकल इसको नहीं करना है, खतरनाक हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए छः, सात, नौ, आठ, चारों में से कौन सा इसका सही आंसर होगा? तो हिंट जो दी है, हिंट का क्या मतलब था? सात, यानी कि उदासीन है, कोई चार्ज ही नहीं है, तो विद्युत का चालन होगा कैसे? विद्युत का चालन नहीं होगा तो विद्युत उसमें प्रवाहित नहीं होगा, ठीक है।
और एक बात, YouTube चैनल तो आपको पता ही है जिस पे आप वीडियो देख रहे हो अभी, Alokofficial, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। और यदि आप Instagram पर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो Alokofficial 02 सर्च करके वहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और Telegram पे आप ज़रूर जुड़िए, Alokofficial 02, वहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। और वेबसाइट के माध्यम से पढ़ाई करने के लिए alokofficial.com किसी भी ब्राउजर पे जा करके सर्च कीजिए, वहाँ पे वेबसाइट मिल जाएगा और सारा कंटेंट बहुत ही बेहतर तरीका से लिखा हुआ है, तो कम समय में आप वहाँ से बेहतर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो सब जगह पे आप ज़रूर जुड़िए। जय हिंद।